अगर सब कुछ ठीक होता तो कैबिनेट का अब तक विस्तार हो गया होता।
हाँ, होनी ही चाहिए। बहुत बड़ा गड़बड़ घोटाला हुआ है।
चुनाव में बहुत बड़ा घोटाला हुआ है केंद्र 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 सरकार के वजह से, तो दोबारा चुनाव होनी चाहिए और इस पर तेजस्वी की सरकार आनी चाहिए।
बट चुनाव फिर से होना चाहिए because voting मतलब काउंटिंग में भी घोटाला हो चुका है और केंद्र में जो सरकार है वो अपना मन मन मतलब मन के मुताबिक काम करती है।
एनडीए में बिल्कुल ठीक ठाक नहीं चल रहा है। अरुणाचल प्रदेश का मुद्दा तो देख ही रहे हैं।
ठीक तो कुछ भी नहीं चल रहा है क्योंकि नीतीश कुमार बोल रहे हैं कि उन्हें ज़बरदस्ती मुख्यमंत्री बनाया गया।
नहीं, एनडीए में तो सब कुछ ठीक ठाक ही चल रहा है, कोई खटपट नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और मैं हूं वसीम खान। बिहार की सियासत लगातार गर्माती जा रही है। अरुणाचल प्रदेश को लेकर जेडीयू के जो छह विधायक bjp का दामन उन्होंने थामा है, उसके बाद से बिहार की सियासत लगातार गर्म हो रही है। विपक्षी खेमा यह कहते दिखाई दे रहा है कि बिहार में पुनः एक बार फिर से बिहार विधानसभा का चुनाव होगा, क्योंकि एनडीए में कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। कुछ यूथ हमारे साथ है, इनसे जानेंगे कि क्या बिहार में पुनः एक बार बिहार विधानसभा का चुनाव होगा। क्या लगता है भैया, कैसे आसार दिख रहे हैं, क्या चुनाव फिर से होगा?
देखिए, जिस तरह का अभी बिहार में सरकार चल रहा है, ये लोकतंत्र का अपहरण करके शासन तंत्र चल रहा है। जिस तरीके के बिहार में लोग केंद्र सरकार के द्वारा प्रायोजित तौर पे शासन का यूज किया गया शासन तंत्र को, उस तरीका से जनता, बिहार के जनता के साथ ये धोखा किया गया है। लेकिन नीतीश कुमार भी अपने आप को असहज महसूस कर रहे हैं। bjp उनको बैकफुट पे ढकेल रखा है। कहीं ना कहीं नीतीश कुमार अंदर खाने से असहज हैं, अंतरात्मा उनका जाग चुका है, लेकिन वो चाह कर भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं। उनकर अंतरात्मा को गर्क में उन्होंने खुद ले जाकर रख दिया है। इसलिए
bjp के बड़े चेहरे कह रहे हैं कि एनडीए में सब कुछ ठीक ठाक है, खिलावी पुलाव बना रहे हैं।
और जब उनके सब कुछ ठीक ठाक रहते हैं तो आरसीपी सिंह क्यों कहते हैं कि बातचीत उन लोगों से मेरी बंद है? अब बाया मीडिया, भाया मीडिया से बातचीत हो रही है। साफ साफ उन्होंने कहा है, जिस तरीका से जेडीयू का नेशनल काउंसिल का मीटिंग हुआ दो दिवसीय, आरसीपी सिंह खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष जो अभी नए नए बने हैं जेडीयू के, उन्होंने कहा है कि हमारी भाजपा से बातचीत बंद है, भाया मीडिया मेरी बातचीत बात जा रही है उन उन लोगों के पास, भाजपा के पास। इसलिए कहाँ अंदर खाने से कोई भी बात नहीं। अगर सब कुछ ठीक होता तो कैबिनेट का अब तक विस्तार हो गया होता, लेकिन अभी तक ऐसा तो है नहीं, दिख नहीं रहा है।
क्या लगता है चुनाव फिर से होंगे? प्रेडिक्शन तो सब कर रहे हैं विपक्षी के।
एकदम होनी चाहिए। बिहार में लोकतंत्र बहाल अगर करना है, हिंदुस्तान के अंदर में जिस तरीके के एक बिहार में ही नहीं, जिस तरीका से बिहार के अलावा अन्य राज्यों में भी जिस तरीके से लोकतंत्र का अपहरण किया जा रहा है, इसलिए री Election हो तो अच्छी बात है।
क्या लगता है भाई, क्या नाम है?
राज आ रहे हैं।
क्या लगता है बिहार में पुनः एक बार बिहार विधानसभा का चुनाव होगा? एनडीए में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है?
हाँ, होनी ही चाहिए। बहुत बड़ा गड़बड़ घोटाला हुआ है।
एनडीए में क्या लग रहा है, खटपट चल रही है अंदरूनी, क्या लगता है? क्योंकि विपक्ष कह रहा है कि bjp और जेडीयू में कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा, आपको क्या लगता है, ठीक ठाक चल रहा है जेडीयू?
नहीं, बिल्कुल नहीं। रोज़ नया नया खबर सुनने को मिल रहा है।
अच्छा,
तो इस हिसाब से तो चुनाव होनी ही चाहिए और वो तो सबको दिख रहा है कि गलत हुआ है।
क्या लगा एनडीए टूट जाएगा?
टूट ही जाएगा।
तो bjp के तमाम बड़े चेहरे कह रहे हैं कि हम लोग अटूट हैं, एकजुट है, बहुत मजबूत है।
वो सब क्या वो सब कहने की बातें हैं, ऐसे हो देख देखिए हम लोग भी देख ही रहे हैं।
आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि बिहार में फिर से पुनः चुनाव होगा?
क्योंकि स्थिति बन ही रही है उस तरह की।
स्थिति उस तरीके की बन रही है, क्या लगता है इस बार चुनाव होगा तो क्या विपक्षी खेमा भारी पड़ जाएगा?
बन ही रही है। वो तो अभी भी पड़ा ही हुआ है ना, गलत नहीं होता तो पहले ही निकल गया होता।
अच्छा, फिर से चुनाव होगा आपको माना?
हो होगा।
क्या लग रहा है भाई,
बिल्कुल होनी चाहिए चुनाव, क्योंकि सर ये जितना भी घोटाले हुए चुनाव में हमेशा इस इस बार जो जितना भी विधायक लोग जीत गए हैं उसके बाद उन लोग को हार का अथी दे दिया कि शक्ति सिंह यादव जो हम लोग के हिलसा के हैं उनको बारह वोट बारह वोट से हरा दिया। वो शुरू में बोले कि जीत गए हैं। चुनाव में बहुत बड़ा घोटाला हुआ है केंद्र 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 सरकार के वजह से, तो दोबारा चुनाव होनी चाहिए और इस पर तेजस्वी की सरकार आनी चाहिए।
एनडीए में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, क्या लगता है?
नहीं, एनडीए में तो कुछ ठीक नहीं लग रहा है, क्योंकि सर कुछ दिन पहले ही नीतीश कुमार कुमार बयान दिए हैं कि एनडीए जिसे चाहे उसे उसे मंत्री बना दें, उसे मुख्यमंत्री बना दें, तो इससे तो नहीं लग रहा है कि कुछ ठीक चल रहा है। और ज़रूर आने वाले समय में दो हज़ार इक्कीस में चुनाव होनी चाहिए और इसमें आरजेडी की बहुमत सरकार होनी चाहिए।
bjp के नेता जो हैं, उप मुख्यमंत्री जो है रेणु देवी, ये भी कहते दिखाई दे रहे हैं कि हम लोग अटूट हैं, मजबूत हैं, विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, इसलिए
ये सब बस उन वो लोग बोलते हैं कि हम लोग अटूट हैं, लेकिन अंदर से सब कुछ खराब चल रहा है। नीतीश कुमार ऐसा बयान नहीं देते, क्यों देते? अगर जो अरुणाचल प्रदेश में जो भी हुआ कुछ दिन पहले, उसी के वजह से नीतीश कुमार ने बयान दिया है कि कि कुछ मतलब जि, जिसे चाहे उसे मंत्री बना दे bjp. इससे क्या लग रहा है कि क्या कुछ भी ठीक नहीं अंदर है, सब कुछ गड़बड़ घोटाला सब बना है, कोई भी चीज़ सही से नहीं बना, कोई भी चीज़ सही ढंग से नहीं किया जा रहा है, सरकार ने कुछ भी नहीं किया, अभी तक कैबिनेट विस्तार भी नहीं हुआ, तो क्या कैसे कह सकते हैं कि ये अच्छा सरकार है? बिल्कुल भी खराब, अटूट अटूट तो बोलने वाली बात ही नहीं है। ये बहुत खराब सरकार है, बहुत घोटाले की सरकार है।
विपक्ष जो प्रेडिक्शन कर रहा है कि पुनः चुनाव होंगे, आपको क्या लग रहा है?
हाँ बिल्कुल लग रहा है सर, होनी ही चाहिए चुनाव। मतलब ऐसा तो प्रतीत हो रहा है कि हमारे पब जितने भी जनता लोग हैं वो लोग चाहते हैं कि चुनाव दोबारा हो, ताकि ताकि जो अच्छा सरकार आए और उसके बाद बिहार को अच्छा से चला सके। बस यही सर, और क्या।
चलिए, बिहार में पुनः एक बार चुनाव होगी ऐसा कुछ यूथ भी कर रहे हैं। बहरहाल बहुत सारे और यूथ हैं, उनसे भी बात कर रहे हैं। क्या नाम है भैया?
राहुल कुमार।
राहुल जी, ये बताइए, जिस तरीके से विपक्षी खेमा सवाल उठा रहा है और ये प्रिडिक्शन कर रहा है कि बिहार में पुनः चुनाव होंगे क्योंकि एनडीए में कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा, आपको क्या लगता है एनडीए में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है या नहीं चल रहा?
अब वो तो नहीं कर सकते बट चुनाव फिर से होना चाहिए because voting मतलब काउंटिंग में भी घोटाला हो चुका है और केंद्र में जो सरकार है वो अपना मन मन मतलब मन के मुताबिक काम करती है।
और पहले वोटिंग काउंटिंग के पहले तो बताया गया कि आरजेडी मतलब बहुमत में है, पर ऐसा हुआ नहीं, रिज़ल्ट कुछ और आया। तो इसके हिसाब से मुझे हमको लगता है कि दोबारा चुनाव होना चाहिए।
जेडीयू और bjp मजबूत दिख रही है बिहार में?
मजबूत तो आरजेडी भी है, पर वो विपक्ष में है, तो मजबूत होने से नहीं होगा, हमको जो काम करके देगा हमको वही ना चाहिए।
क्या एनडीए काम नहीं कर रही बिहार में?
पंद्रह साल से तो एनडीए है यहाँ पे, क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ।
विकास का काम नहीं हुआ?
विकास का काम कहाँ हुआ? अभी भी रोड पे नाला खुला रहता है, उससे बाइक एक्सीडेंट होता है, गड्ढे रोड पे, प्रॉब्लम होता है, चोरी ये सब तो होते ही रहता है।
एनडीए में बिल्कुल ठीक ठाक नहीं चल रहा है। अरुणाचल प्रदेश का मुद्दा तो देख ही रहे हैं, इधर से उधर यदि मिलाया जा रहा है। कहीं अब हम लोग को ये भी डर लग रहा है कि कहीं bjp तोड़कर जी यहाँ बिहार में जेडीयू का कुछ विधायक को तोड़कर अपना सरकार भी बना सकती है या पुनः चुनाव हो भी सकता है। एनडीए में तो बिल्कुल ठीक ठाक नहीं चल रहा है। नहीं, वशिष्ठ नारायण सिंह का बयान भी आ गया है ये, और जितने भी जेडीयू के नेता हैं और ना ही यहाँ के bjp के नेता केवल भी बोल रहे हैं, चूँकि वहाँ पे तो वो मलाई खा लिए हैं, यहाँ भी वो चुप्पे चुप्पे पूरा पूरा मलाई खा रहे हैं, मलाई खाते जा रहे हैं और बोल रहे हैं कि नहीं नीतीश जी आप काम कीजिए, हम आपके साथ हैं। लेकिन यहाँ पे तो क्लियर दिख रहा है कि एनडीए में एक एक मत नहीं है।
जहाँ तक सब देख के लग रहा है ठीक तो कुछ भी नहीं चल रहा है, क्योंकि नीतीश कुमार बोल रहे हैं कि उन्हें ज़बरदस्ती मुख्यमंत्री बनाया गया और नीतीश कुमार और bjp के बीच खटपट चल रही है, जिनको देख के तो लगता है कि चुनाव फिर से होगा। और जहाँ तक मुझे लगता है चुनाव होने का वजह है कि उन्हें बताया नहीं जा रहा, उन्हें ठीक तरीके से सब कुछ सपोर्ट नहीं किया जा रहा है नीतीश कुमार को, और आरजेडी के तरफ से उन्हें शायद इस बार चुनाव में हम देख सकते हैं आरजेडी के साथ।
आरजेडी के साथ नीतीश कुमार को
हाँ हाँ।
नहीं, एनडीए में तो सब कुछ ठीक ठाक ही चल रहा है, कोई खटपट नहीं है। और जो मुद्दा अरुणाचल प्रदेश का लोग बना रहे हैं तो हमें लगता है कि यहाँ जेडीयू का गठबंधन बिहार में है ना कि अरुणाचल में था भाजपा से। तो अरुणाचल के मैटर से हम ये नहीं कर सकते हैं कि Bihar NDA में कुछ खटपट चल रहा है। Bihar NDA में सब कुछ बढ़िया है और नीतीश कुमार के नेतृत्व में बिहार आगे बढ़ रहा है और बढ़ेगा। अब हमारा गठबंधन मान लें कि भाजपा का गठबंधन जेडीयू से बिहार में है, लेकिन जेडीयू तो झारखंड में भी अकेले चुनाव लड़ती है, तो हम ये कहाँ कह सकते हैं कि जेडीयू वहाँ अकेले चुनाव लड़ रही है तो यहाँ गठबंधन टूट जाएगा। ये सियासी हलचलें हो सकती है, लेकिन ऐसा एनडीए पर कोई असर नहीं पड़ने जा रहा है। यहाँ नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं और बिहार को आगे बढ़ाएंगे।
प्रिडिक्शन किया जा रहा है विपक्षी खेमा की तरफ से कि बहुत जल्द चुनाव होंगे।
विपक्षी के पास कोई मुद्दा नहीं है ना, विपक्ष के पास विपक्ष के लोग सिर्फ हवा बनाने का काम कर रहे हैं और कोई बात नहीं है। यहाँ नीतीश कुमार के नेतृत्व में बिहार का विकास, सर्वांगीण विकास हुआ है और हो रहा है।
हमको लग रहा है कि अब नीतीश कुमार जी को गद्दी छोड़कर युवा को यानी तेजस्वी भैया को गद्दी सौंपा जाए क्योंकि वो युवा है और आने वाले भविष्य में वो अच्छा काम करेंगे।
आप यूथ हैं इसलिए तेजस्वी यादव को सपोर्ट कर
जी नहीं, हम अपने बिहार को आगे बढ़ाना चाहते हैं क्योंकि वो अब नीतीश कुमार से होगा नहीं।
अच्छा,
अब युवा को गद्दी देना चाहिए, अब युवा का गद्दी देना चाहिए और बिहार को आगे बढ़ाना चाहिए।
क्या लग रहा है बिहार में पुनः चुनाव होंगे? क्योंकि प्रिडिक्शन तो हो रहा है।
हाँ जी जी जी, एकदम सारा बिहार बिहार बोल रहा है, पूरा लोग बोल रहे हैं कि इस बार फिर से चुनाव होगी। और अगर bjp, ये तो बेईमानी से जीत जाते हैं नीतीश कुमार bjp के कारण।
तो आपने सुना तमाम जो यूथ हैं उनकी राय है कि बिहार में जिस तरीके से सियासी गलियारों में जो हलचल दिख रही है और जो खटपट एनडीए में चल रहा है, उससे ये आसार लगाए जा सकते हैं कि बिहार में एक बार फिर से पुनः चुनाव के आसार दिख रहे हैं। हालांकि विपक्षी खेमा प्रिडिक्शन करते भी दिख रहा है और ये कहते दिखाई दे रहा है कि एनडीए में कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। खैर, LiveCities के साथ बने रहे, हम तमाम लेटेस्ट तस्वीरें लगातार अपडेट करते रहेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।